हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 17 जनवरी 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या सीधा parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं, वहां से भी आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। सबसे पहले बात करेंगे vaccine safe ignore rumour says PM. ये टाइटल जो दिया गया है ये किसके लिए है? भारत सरकार ने और भारत के अंदर दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीनेशन प्रोग्राम या टीकाकरण अभियान की शुरुआत की गई। इसके अंदर भारत ने में जो दो वैक्सीन को इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन दी गई है या जिनको इमरजेंसी के लिए अप्रूवल दी गई है, कोवैक्सीन और कोविशील्ड, उनको लेकर पहले फेज के अंदर जो एक तरीके से कह सकते हैं रिस्ट्रिक्टेड यूज़ किया जाएगा। रिस्ट्रिक्टेड का मतलब क्या है? पहले जो प्रायोरिटी दी जाएगी किसको, फ्रंट लाइन वर्कर्स है, हेल्थ केयर वर्कर्स है, या 50 प्लस के जो लोग हैं, या ऐसे लोग जो पहले से ही कोई डिजीज़ है उनको या कोई बीमार है, वो सारी चीज़ें हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो इसके बाद, इसके बाद 16 जनवरी से पूरा का पूरा इनिशिएटिव जो स्टार्ट किया गया, इसके अंदर बताया गया कि एम्स के चीफ, नीति आयोग के मेंबर और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ, इनको पहले दिन वैक्सीनेट किया गया। यहाँ पर आप एक फोटोग्राफ देख रहे हैं, यहाँ पर जो एक सैनिटेशन वर्कर है मनीष कुमार, इनको न्यू दिल्ली में डॉक्टर्स जिसमें रणदीप गुलेरिया जो एम्स के चीफ हैं और हमारे हेल्थ मिनिस्टर जो हर्षवर्धन साहब हैं, उनकी प्रेजेंस के अंदर जो है टीकाकरण किया गया, वैक्सीनेट किया गया। ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। इसके बाद भारत के प्रधानमंत्री ने ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें बोले कि जब पूरे देश में वैक्सीनेशन ड्राइव चल रहा है तो उसको लेकर तरह तरह की रमर्स, तरह तरह की अफवाहें भी फैलाई जा रही है। उन चीज़ों को लेकर उन्होंने बताया कि भारत में बनी हुई वैक्सीन पूरी तरीके से सेफ है और लोगों को इन रमर्स पर जो है वो बिलीव नहीं करना चाहिए। इनके अलावा उन्होंने पूरे भारत के नागरिकों को, भारत के साइंटिस्ट को कहीं ना कहीं धन्यवाद किया कि आपने जितनी बड़ी लेवल पर वैक्सीन को जो प्रमोट किया या वैक्सीन को डेवलप करने में जो काम किया है वो एक अपने आप में सराहनीय कदम कह सकते हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि दुनिया का सबसे बड़ा जो एक तरीके से प्रोग्राम लॉन्च करेंगे या वैक्सीनेशन प्रोग्राम होगा, उसके लिए ज़रूरी है कि जन भागीदारी हो या पीपल्स पार्टिसिपेशन उसके अंदर होना बहुत ज़रूरी है। इनके अलावा दुनिया की कई सारी कंट्री जो है वो एक तरीके से फेस कर रही है किस चीज़ को, कोविड नाइन्टीन को, और कोविड नाइन्टीन के बाद पूरी दुनिया की रिक्वायरमेंट है कि उनको वैक्सीन भेजी जाए या वैक्सीनेट किया जाए। और कई देश ऐसे देश हैं जिनके अंदर वैक्सीन को लेकर फैसिलिटीज़ नहीं है, ये इतनी महंगी वैक्सीन नहीं खरीद सकते। इनके अलावा बताया गया कि भारत में पहले फेज़ के अंदर जो है वो लगभग तीन करोड़ लोगों को वैक्सीनेट किया जाएगा। इसके बाद अगला स्टेप जो होगा थर्टी करोड़ लोगों को पहले इसमें इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन के अंदर अप्रोक्सीमेटली जो है वैक्सीनेट किया जाएगा। 30 करोड़ का मतलब क्या है कि दुनिया में केवल तीन ही देशों की पॉपुलेशन 30 करोड़ प्लस है, इंडिया, यूएस और चाइना। तो अपने आप में ये हिस्टोरिकल होने वाला है क्योंकि दुनिया का इतना बड़ा प्रोग्राम जो है वैक्सीनेशन को लेकर है, ये अपने आप में यूनिक है। यहाँ पर कुछ मेंबर्स के नाम बताए गए किनको जो है वो वैक्सीनेट किया जाएगा। इनके अलावा भारत की वैक्सीन इसलिए इंपॉर्टेंट है या भारत की वैक्सीन जो है कई वजह से पॉपुलर है। रीज़न इज़ दैट कि भारत की वैक्सीन को जो पर्टिकुलर कंडीशंस की रिक्वायरमेंट होती है उसकी ज़रूरत नहीं है। कई वैक्सीन दुनिया भर में जिसकी एक डोज की प्राइस जो है वो फाइव थाउजेंड तक है और उनको माइनस सेवेंटी डिग्री तक फ्रीजर टेम्परेचर में रखना पड़ता है, तो उस उस तरह की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि अगर माइनस सेवेंटी डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर में रखना पड़ेगा तो इसका मतलब ये होता कि बड़ी संख्या में हमें इंफ्रास्ट्रक्चर और लॉजिस्टिक्स की रिक्वायरमेंट होगी और 5000 पर डोज के हिसाब से अगर एक डोज की कीमत हुई तो वो हम बियर नहीं कर पाएंगे। ये वैक्सीन जो बनी है उसकी कीमत 200 के आसपास है, तो इसलिए बहुत डिफरेंस है भारत और दूसरी फॉरेनर कंपनीज में। इनके अलावा उन्होंने बताया कि 60% जो चिल्ड्रन है, बच्चे हैं दुनिया भर में भारत की बनी हुई वैक्सीन्स के थ्रू वैक्सीनेट होते हैं और इसलिए भारत की वैक्सीन को और भारत का जो फार्मा सेक्टर है उस पर दुनिया का ट्रस्ट जो है वो बना हुआ है। इसके बाद रिसेंटली हम देख रहे हैं व्हाट्सएप को लेकर कई सारे इश्यूज है। व्हाट्सएप ने क्लेरिफिकेशन भी दी थी प्राइवेसी पॉलिसीज़ को लेकर और क्या एक्सेप्ट करना चाहिए नहीं करना चाहिए वो डिबेट चल रहे हैं। उन्होंने एक प्लान जो रोल आउट किया था कि डेटा शेयरिंग को लेकर इश्यूज था कि डेटा शेयर किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता। उसके बाद वो पूरा का पूरा प्लान उन्होंने पूरी की पूरी पॉलिसी जो रोल आउट कर ली है मई पंद्रह तक, यानी वो फिर से उसको पंद्रह मई तक होल्ड करेंगे, उसके बाद फिर रिव्यू करेंगे। ये सारी चीज़ें क्यों हुई हैं? दो तीन वजह है। पहली तो भारत क्योंकि एक बड़ा मार्केट है, लगभग 400 मिलियन यानी 400 मिलियन यूजर्स व्हाट्सएप के भारत के अंदर है, तो एक बड़ी मार्केट वो कभी खोना नहीं चाहेगा। दूसरा, सिग्नल और Telegram ये एप्लीकेशन तेज़ी से ग्रो हुए और व्हाट्सएप का जो एक तरीके से कह सकते हैं क्रेज था थोड़ा कम हुआ, तो दो वजह इसके लिए रीज़न है। और थर्ड इंपॉर्टेंट ये है कि राइट टू प्राइवेसी जो है भारत के अंदर फंडामेंटल राइट है। कोई भी कंपनी कोई भी इस तरह की चीज़ें data share without government permission या लोगों की परमिशन के अगर करेगी तो कहीं ना कहीं वॉयलेशन होगा हमारे फंडामेंटल राइट का। तो ये कोर्ट के अंदर भी केस इसको लेकर पिटिशन कुछ फाइल की गई है कि व्हाट्सएप को कोई राइट नहीं है हमारा डेटा शेयर करने को लेकर, और इसी चीज़ को लेकर डिबेट और इस चीज़ को लेकर चल रहा है कि एक्सेप्ट करना चाहिए नहीं करना चाहिए। फिलहाल पंद्रह मई तक इन्होंने होल्ड कर दिया कि ये रोल आउट नहीं होगा पॉलिसी प्लान। इस तरह की इन्फॉर्मेशन जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है हमें पता होना चाहिए क्या चीज़ें चल रही है, क्या डेटा प्राइवेसी को लेकर या डेटा शेयरिंग को लेकर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और राइट टू प्राइवेसी पर कई बार सवाल पूछा भी गया है, आने वाले टाइम में भी पूछा जा सकता है। आप लोगों से सवाल ये है कि राइट टू प्राइवेसी जो है या निजता का अधिकार आप संविधान के किस अनुच्छेद के अंदर रखेंगे या आप किस आर्टिकल के अंदर राइट टू प्राइवेसी को जो है ऐड करना चाहेंगे, क्योंकि वो डिफाइन किया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। आप लोगों को नीचे ज़रूर कमेंट करना उसको। इसके बाद पेज नंबर छः पे है जल शक्ति मिनिस्टर। जल शक्ति जो मिनिस्ट्री है वो पहली बार कंस्ट्रक्ट की गई थी या बनाई गई थी, डेवलप करी गई थी 2019 के अंदर, और उन्होंने आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर को लिखा है किस चीज़ को लेकर कि डीपीआर, कोई भी अगर आप नया प्रोजेक्ट बनाएंगे तो डीपीआर भेजिए, डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स, किस चीज़ को लेकर। आपको पता होगा आंध्र प्रदेश हो या तेलंगाना हो या साउथ के मोस्टली स्टेट्स के बीच में रिवर्स को लेकर बड़ा एक डिस्प्यूट है, चाहे वो गोदावरी हो, कृष्णा हो, इन चीज़ों को लेकर डिबेटेबल रहता है। और कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी प्रोविजंस है 262 के अंदर, आर्टिकल 262 काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, हमारे लिए दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। पहला तो कृष्णा और गोदावरी, इनकी जो सहायक नदियाँ हैं या ट्रिब्यूटरीज कह सकती हैं, इंपॉर्टेंट है। गोदावरी की, कृष्णा की हमने पूछी थी आपसे, आप लोगों को आज कमेंट करना कि गोदावरी की मेजर ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी है। अब कई साथी ये पूछेंगे गोदावरी की रिवर्स आपको नहीं पता तो आप खुद ही पढ़ लीजिए। तो भाई मुझे पता है नहीं पता है, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप सबको उसमें इन्वॉल्वमेंट, आपको भले ही पता हो नहीं पता हो, गूगल कर लीजिए, सारी मिल जाएगी, लेकिन उससे याद रहेगी। एक नंबर या दो नंबर का क्वेश्चन कहीं आ गया तब ये आपको काफ़ी मदद करेगा। तो प्लीज़ कमेंट करिए, मैक्सिमम कमेंट करिए अपने आंसर को। ये ना सोचिए कि मुझे आता है नहीं आता है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। इंपॉर्टेंट क्या है, हम सब की पार्टिसिपेशन और हम सब की पार्टिसिपेशन से सक्सेस। 27 जून 2021 को जब एग्जाम होगा और प्री देने जो जाएंगे, 100% सिलेक्शन लेकर आए, इसी, इसी के साथ हमें एफर्ट करने और वो हम ट्राई कर रहे हैं। तो आप लोगों का पार्टिसिपेशन होना बहुत ज़रूरी है। और रिवर्स पर मैं ये ऐसे ही नहीं पूछ रहा हूँ, इससे पहले भी ब्रह्मपुत्रा, गोदावरी, इन पर सवाल हुए हैं, ठीक है। तो ट्रिब्यूटरीज पर क्वेश्चन होते हैं, पहले भी हुए हैं, अब भी हुए हैं और आने वाले टाइम में भी हो सकते हैं। तो बी रेडी फॉर दैम, ठीक है। इसीलिए मैं बोलता हूँ कमेंट करते रहिए, कोई आपका उसमें पैसा नहीं लगता और ना ही मुझे कोई पैसा उससे मिलता है कि कमेंट करने से कोई बहुत पैसे मुझे मिलते होंगे, ठीक है। तो आप ज़रूर कमेंट करिए। इसके बाद भारत और नेपाल को लेकर डिस्कशन किया गया। भारत और नेपाल के जो फॉरेन मिनिस्टर है वो भारत की विजिट पर है। DEFENCE मिनिस्टर राजनाथ सिंह से उन्होंने बात करी और बायलैटरल टाइज को लेकर यानी द्विपक्षीय वार्ता उन्होंने की, किसी कई सारे मुद्दों पर डिस्कशन किया। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे उन्होंने कहा कि भारत और नेपाल के बीच में जो काला पानी, लीपू लेक और लिम्पियाधुरा करके जो एरियाज है उन पर जो इश्यूज है उसको रिजोल्व किया जाए और फ्यूचर जनरेशन इससे बेनिफिट हो, यानी आने वाली जो पीढ़ियां होगी वो इससे बेनिफिट हो। इसके लिए ज़रूरी है कि प्रॉब्लम को सोल्व किया जाए। नेपाल चाहता है कि प्रॉब्लम्स को सोल्व किया जाए, अनडिस्प्यूटेड पीसफुल स्टेबल बाउंड्री को लेकर काम किया जाए। और इनके अलावा उन्होंने डिस्कशन, हालांकि उन्होंने इस चीज़ को लेकर कहा कि लीडरशिप में जो हिस्टोरिकल हमारे रिलेशन रहे हैं उसको फ्यूचर जनरेशन के साथ पीसफुल हम ट्रांसफ़र कर सकें, इस चीज़ को लेकर लगातार फोकस किया जा रहा है। इनके अलावा ये, अ, कह सकते हैं कि sixth India Nepal joint commission meeting हुई external affair minister S Jaishankar साहब दो के साथ और हमारे DEFENCE मिनिस्टर जो राजनाथ सिंह उनके साथ भी उनकी मुला-, मुलाकात हुई और पूरे के पूरे इश्यूज़ में इन सब में अगर आप देखेंगे एक चीज़ इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो भारत लगातार नेपाल को ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंट प्रोवाइड कराता रहा, डिजास्टर रिलीफ प्रोवाइड करवाता रहा, चाहे ट्रेनिंग एंड कैपेसिटी बिल्डिंग हो या दूसरी चीज़ों को लेकर। तो भारत हमेशा एक रिस्पॉन्सिबल नेबर और बड़े भाई की तरह रिस्पॉन्सिबिलिटी वहाँ पर निभाता रहा। लेकिन कई सारी ऐसी चीज़ें होती हैं पॉलिटिकल, जैसे बाउंड्री को लेकर एक डिस्प्यूट अभी हुआ है, इससे पहले मधेसी मूवमेंट को लेकर डिस्प्यूट हुआ था, जो वहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक तरीके से अमेंडमेंट किया गया, ने-, अ, मधेसी कम्युनिटी को कहीं ना कहीं एक जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट को लेकर डिस्प्यूट हुआ था कि उनको कॉन्स्टिट्यूशनल राइट मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। इनके अलावा भारत के प्रधानमंत्री के साथ उनकी मुलाकात नहीं हुई, ये उम्मीद थी कि शायद वो मिले, क्योंकि जो नेपाल के प्राइम मिनिस्टर के पी शर्मा ओली थे वो भारत के फॉरेन सेक्रेटरी से भी मिले थे, तो हो सकता था ये मुलाकात करते, लेकिन, अ, शायद वक्त नहीं दिया गया या कुछ इश्यूज हुआ है जिसकी वजह से वो नहीं मिल पाए। तो इसी वजह से कहीं ना कहीं एक मैसेज भी दिया गया है। फॉरेनर एक एम्बेसडर हैं भारत में, राकेश, अ, सॉरी नेपाल के, नेपाल में एम्बेसडर रहे हैं राकेश दोनों ने कहा कि अगर प्राइम मिनिस्टर साहब नहीं मिल रहे तो एक सिग्नल देने का, ये डिप्लोमेसी में एक सिग्नल दिया जाता है कि इस तरीके से सिग्नल दिया गया कि शायद सब कुछ अभी भी बहुत कुछ सही नहीं है भारत और नेपाल के रिलेशन में और बहुत कुछ करना बाकी है। नेपाल लगातार न्यूज़ में है, रीजन कई सारे हैं। नेपाल सबसे बड़ा रीजन ये है कि नेपाल के प्राइम मिनिस्टर साहब ने वहाँ की प्रतिनिधि सभा या जो पार्लियामेंट है उसको डिसॉल्व कर दिया और नए सिरे से इलेक्शन के बारे में डिस्कशन किया गया। वहाँ पर प्रोटेस्ट हुआ, वहाँ की प्रेसिडेंट विद्या देवी भंडारी ने जो है इसको परमिशन दी। बाद में क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है नेपाल की वो पूरे के पूरे सिनेरियो को सुन रही है। सेकंड इन्फॉर्मेशन ये है कि चाइना जो है लगातार कोशिश कर रहा है किस चीज़ को लेकर, नेपाल में एक तरीके से उनकी इंटरनल पॉलिटिक्स में जो है वो इंटरफेयर करने की, या कह सकते हैं कि हिमालय में जो उसका one road one belt initiative है उसमें नेपाल को इंक्लूड करने को या नेपाल के साथ टाई अप्स को लेकर, तो ये सारी वजह से नेपाल लगातार न्यूज़ में है। इसके बाद यहाँ पर बात की जा रही माइग्रेटरी बर्ड्स की जो फ्लॉक्स है वो पंजाब वेट, पंजाब का वेटलैंड है, कौन सा, हरिके वेटलैंड, इसमें ये न्यूज़ में रहता है। हरिके वेटलैंड एक इम्पॉर्टेंट प्लेस है, ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि UPSC ने इसको पूछा था। ये कई वजह से इम्पोर्टेंट है क्योंकि हरिके वेटलैंड में आप देखेंगे यहाँ पर जो रिवर है, अ, ब्यास और सतलज, ये कहीं ना कहीं इसमें कनेक्ट होती है, इसमें जो है जुड़ती है, ठीक है। ब्यास और सतलज जो रिवर है, Indus valley, sorry Indus valley बोल रहा हूँ, इंडस यानी हिन-, अ, सिंधु नदी की जो सहायक नदियाँ उनमें एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज ये है, ठीक है। तो आप लोगों को थर्ड क्वेश्चन जो आप लोगों के लिए है कि इंडस की यानी सिंधु की जो सहायक नदियाँ है ब्यास और सतलुज को छोड़ के, वो आपको नीचे कमेंट करनी है, क्योंकि कई सारी चीज़ें हैं। इंडस वैली जब आप हिमालयन रिवर में शुरू करते हैं तो उसमें सिंधु नदी से स्टार्ट करते हैं, फिर गंगा और फिर ब्रह्मपुत्र, एक पूरा सीक्वेंस चलता है। तो ये आपको मैक्सिमम प्रैक्टिस करनी है। और वेटलैंड क्योंकि न्यूज़ में रहता है, रामसर साइट को लेकर हो, अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में हो, उसलिए वो न्यूज़ में बना रहता है, तो ज़रूरी है कि हमें बेसिक इन्फॉर्मेशन हो। जैसे आज हरिके वेटलैंड ये पूछा गया है तो UPSC ने भी ये सवाल पूछा था, एक कॉन्टेक्स्ट पूछा गया था गोदावरी और कृष्णा कहाँ पर मिलती है, तो ये सतलुज और ब्यास जो है वो हरिके वेटलैंड में मिलती है। तो इस तरीके से मैचिंग में क्वेश्चन हो सकता है, डायरेक्ट क्वेश्चन हो सकता है, इनडायरेक्ट क्वेश्चन हो सकता है, तो be ready for all the question. इसके बाद यहाँ पर युगांडा एक कंट्री है, फिर से हम रिपीट कर रहे हैं, पॉलिटिकली इश्यूज है उन चीज़ों की वजह से न्यूज़ में है। और यहाँ पर दो पर्सन है, पहला है मुसेवेनी, ये लगातार छठी टर्म जीत गए हैं। हालांकि जो ओपोनेंट है बोबी वाइन, ये एलिगेशन लगा रहे हैं कि यहाँ पर फ्रॉडेंट हुआ है, कोई प्रॉपरली इलेक्शंस नहीं हुआ, ठीक है। इनके अलावा पूरे के पूरे सिनेरियो में आप देखेंगे इन्होंने कहा कि यहाँ पर युगांडा के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट और करप्शन जो हाई रेट है, फ्रस्ट्रेशन हो रहा है लोगों के अंदर, लोग जो वाइन है उनको सपोर्ट कर रहे थे लेकिन उनकी विक्ट्री नहीं हुई। और कहीं ना कहीं उन्होंने कहा कि मुझे जो है वो जैसे हाउस अरेस्ट बोलते हैं इस तरह से किया हुआ है, और दुनिया भर की कम्युनिटी से रिक्वेस्ट करी कि आप इंटरफेयर करिए और मानवता को, ह्यूमन राइट्स को सेव करने के लिए आपको काम करना पड़ेगा। दुनिया भर के देशों को युगांडा के अंदर जो ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन हो रहा है उसको सेव करने के लिए आगे आना पड़ेगा। तो यहाँ पर इलेक्शन कमीशन के द्वारा डेटा दिया गया, 58% जो है वो मुसेवेनी को वोट मिले और 34% जो है वो किसको मिले, मिस्टर वाइन को। ओवरऑल रिजल्ट से एक चीज़ निकल कर आ रही, कहीं ना कहीं फ्रॉडेंट हुआ है, कहीं ना कहीं इश्यूज है। और अगर आप अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के जितने भी कंट्रीज़ को देखेंगे, इन कंट्रीज़ की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी या एक तरीके से डेमोक्रेसी के नाम पे डेमोक्रेसी का ना होना, ये बड़ी प्रॉब्लम है। और युगांडा के जो नेबरिंग कंट्री है, मैंने उसके बारे में पहले भी डिस्कस किया था। क्वेश्चन फिर ये अब क्वेश्चन जाएगा आपके ऊपर। मैंने इन सारी कंट्रीज़ को जो नेबरिंग कंट्री, ये जो रेड स्पॉट आपको दिख रहा है ये युगांडा है, बिल्कुल इक्वेटर पे पड़ेगा। इसके अंदर मैंने डिस्कस किया था नेबरिंग कंट्री कौन कौन सी है। आप लोगों के लिए, आप लोगों को आज नीचे कमेंट करना है कि नेबरिंग कंट्री कौन सी है। तो मैक्सिमम मैं क्वेश्चन पूछने की कोशिश कर रहा हूँ, मैक्सिमम एंगेजमेंट आप लोगों का इसके अंदर ज़रूरी है, तो कोशिश करिए। ज्योग्राफी में हम जितने ज़्यादा मैप करेंगे, जितनी ज़्यादा कंट्री करेंगे, आपको एज मिलेगी। जब आप 27 जून को एग्जाम देने जाएंगे तब आपको पता चलेगा कि ज्योग्राफी कितनी इंपॉर्टेंट थी। तो इक्वेटर को ध्यान रखिएगा, क्योंकि इक्वेटर से क्या होता है कि इक्वेटर से आपका कंसेप्शनल क्लैरिटी होती है और ज्योग्राफी को अंडरस्टैंड करने के लिए, खासकर वर्ल्ड ज्योग्राफी को, इक्वेटर एक आप कह सकते हैं कि बेसिक चीज़ें हैं जिसके बेसिस पे आप समझेंगे। इसको लेकर चाहे साइक्लोन हो, टेम्परेट हो या जो ट्रॉपिकल साइक्लोन हो, उन सब चीज़ों को समझेंगे और वो कैसे करेंगे आप इक्वेटर को ध्यान रखना, इक्वेटर बहुत इंपॉर्टेंट है या ज़ीरो डिग्री कह सकते हैं आप, ठीक है। ये चीज़ें हैं जिसके बारे में हमें पढ़ना है। तो आप लोगों को नीचे इसकी जो नेबरिंग कंट्री है वो नीचे कमेंट करनी है, ठीक है। तो तीन चार क्वेश्चन आज पूछे हैं ताकि आपका और ज़्यादा एंगेजमेंट इसमें हो। इसके बाद यहाँ पर बात की जा रही है refine quality of expenditure to aid fiscal sustainability को लेकर ये आर्टिकल है। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, उन्होंने ये एक तरीके से बताया है कि टारगेट जो है वो क्वालिटेटिव भी होने चाहिए, हमें क्वांटिटिव यानी हमें केवल क्वांटिटी की ज़रूरत नहीं है, हमें क्वालिटेटिव दोनों तरह के टारगेट सेट करने चाहिए। किस चीज़ को लेकर, एक्सपेंडिचर को लेकर, दुनिया भर में अभी क्या चल रहा है फिस्कल सस्टेनेबिलिटी को लेकर, उन सब पर एक स्पीच दे रहे थे वो। और उन्होंने कहा कि एज पर आईएमएफ कैलकुलेशन यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग जो टोटल फिस्कल सपोर्ट है कोविड नाइन्टीन को लेकर उसमें 12 परसेंट ग्लोबल जीडीपी का हो सकता है मिड सितंबर तक, इस तरह का एक एस्टिमेट किया गया था इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड द्वारा, ठीक है। इनके अलावा उन्होंने कहा कि फाइनेंशियल सिस्टम में एक स्टेबल को लेकर एक यहाँ पर एक लेक्चर दिया उन्होंने और टॉपिक क्या था, towards a stable financial system, global public debt is set to have reached hundred percent of GDP, यानी 2020 के अंदर जो ग्लोबल डेट है, जो दुनिया भर में कर्ज है, वो 2020 में 100% तक पहुंच जाएगा जीडीपी का। ये इसके पेंडेमिक के एडवर्स इम्पैक्ट कह सकते हैं, या पेंडेमिक ने जिस हिसाब से दुनिया भर के देशों की इकोनॉमी को नुकसान पहुंचाया उस चीज़ में, उस चीज़ को लेकर उन्होंने डिस्कशन किया, अपना एक लेक्चर दिया, अपना एक स्पीच दिया कि फिस्कल स्पेंडिंग के अंदर जो क्वांटिटी टारगेट्स है उनको हासिल करना ज़रूरी है, लेकिन इस चीज़ को भी ध्यान रखना जब आप पब्लिक एक्सपेंडिचर करते हैं यानी पब्लिकली जो खर्च किया जाता है उसमें क्वालिटेटिव भी हो, क्वालिटेटिव मेजर भी जो है उसमें लिए जाएँ। इनके अलावा मल्टीप्लायर इफेक्ट के बारे में बताया गया कि जब हम फिजिकल और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर, जिसमें ह्यूमन कैपिटल है, साइंस है, टेक्नोलॉजी है, इन चीज़ों को लेकर जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तब कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि ये मल्टीप्लायर इफेक्ट होता है और इससे लेबर क्वालिटी और कैपिटल प्रोडक्टिविटी दोनों में इंक्रीज होते हैं। ह्यूमन कैपिटल या मानव पूंजी का मतलब क्या होता है? देखो, एक इंसान होता है जिसके पास कुछ भी काम करने का टैलेंट नहीं है, स्किल नहीं है, वो कह सकते हैं कि एक जनसंख्या का एक हिस्सा मैं उसको समझता हूँ, लेकिन उसी इंसान को अगर आप स्किल देंगे, उसको कोई टैलेंट सिखाएंगे, कुछ लर्निंग को लेकर या कुछ आपको उसको काम करने की स्किल के बारे में बताएंगे, सीखेगा, तो वो किसी भी राष्ट्र के लिए, किसी भी देश के लिए एक ह्यूमन कैपिटल या मानव पूंजी की तरह आपको देखने को मिलेगा। तो ये इंपॉर्टेंट टर्म यूज़ की गई है, तो इस तरह के जो ये आप डायरेक्टली कॉपी कर लेना, नोट कर लेना, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Expenditure on physical and social infrastructure including human capital, science and technology is not only welfare enhancing, ये केवल वेलफेयर एनहेंस नहीं करेगा, बल्कि ये higher growth through their higher multiplier effect and enhancement of both capital and labour productivity. ये कोट आप डायरेक्ट कर सकते हैं अपने इकोनॉमिक्स में और ह्यूमन कैपिटल को लेकर क्वेश्चन अगर आया, इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर कोई क्वेश्चन आया तो डायरेक्ट कोट कर सकते हैं mister Shaktikanta Das, Reserve Bank of India के गवर्नर। इनके अलावा इन्होंने कहा कि जीडीपी रेशियो हो, डेट टू जीडीपी रेशियो हो, इनको लेकर क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों के बीच में एक फिस्कल बैलेंस ज़रूर है होना चाहिए। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को कैसे उसमें एक इंपॉर्टेंट मेजर लेने हैं, यानी गवर्नमेंट के साथ एक रिस्पॉन्सिबल सेंट्रल bank होने के नाते उनकी जिम्मेदारी है कैसे भारत एक इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी की तरफ बढ़ेगा और उसके लिए जो भी मेजर्स की रिक्वायरमेंट है वो एज़ पर द रिक्वायरमेंट जो है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को लेने चाहिए। और वो आई थिंक लेगा भी, क्योंकि वो एक वेल नोन कमेटी के थ्रू जो है वो रन किया जाता है और मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी इसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। हमने पहले भी डिस्कस किया था कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के अंदर छः मेंबर हैं, जिसमें तीन गवर्नमेंट के और तीन किसके हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। इसके बाद लास्ट पेज जो है वो साइंस का है। तो साइंस में ये जो आर्टिकल है वो है वैक्सीन डायलेमा को लेकर। इसी चीज़ को लेकर हमें पढ़ना है कि वैक्सीन डायलेमा है या नहीं है, या वैक्सीन को लेकर जो कन्फ्यूज़न इतना ज़्यादा क्रिएट किया जा रहा है वो पूरा का पूरा रीजंस क्या है। तो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है कि भारत के अंदर इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन दिया गया, या कह सकते हैं कि एक सिलेक्टेड लोगों को प्रायोरिटी बेसिस पर वैक्सीन वैक्सीनेट किया जाएगा भारत के अंदर। और इसमें पहले फेज़ के अंदर तीन करोड़, उसके बाद तीस करोड़ लोगों का टारगेट इसके अंदर रखा गया। दो वैक्सीन को इसमें इंक्लूड किया गया है, कोवैक्सीन और कोविशील्ड, ठीक है। तो अब इसमें डायलेमा क्या है या इसमें कन्फ्यूजन क्या है वो उस चीज़ के बारे में थोड़ा इन्होंने बताया कि रिस्ट्रिक्टेड यूज़ अप्रूवल दिए गए, यानी एक लिमिटेड लेवल तक आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह के प्रमोशन परमिशन दी गई है। तो इसमें जो सबसे बड़ा इशू है कोवैक्सीन को लेकर, कोवैक्सीन भारत बायोटेक द्वारा डेवलप की गई है और इसमें इशू क्या है कि डेटा एफिशिएंसी एफिकेसी जो है या डेटा की एफिशिएंसी को लेकर एब्सेंस है या उसमें कुछ ना कुछ डेटा ही नहीं है फेज़ थ्री का, तो ये मेजर इश्यूज है। और इसी चीज़ को लेकर जो रिसिप्ट है यानी जो रिसीव करने वाले वैक्सीन, उनको कोई ऑप्शन नहीं है कि आप कोवैक्सीन लेंगे या कोविशील्ड लेंगे, यानी उनके पास जो भी वैक्सीन वहाँ होगी उनको कोई ऑप्शन नहीं दिया जाएगा कि आपको कौन सी वैक्सीन लेनी है। तो इस कड़ी में जब बात की गई union health secretary Rajesh Bhushan द्वारा, तो उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताई कि पहले सोलह जनवरी को जो है वैक्सीन, सोलह जनवरी को वैक्सीनेशन प्रोग्राम जो है दुनिया भर में, सॉरी भारत में शुरू किया गया अलग अलग जगह पर। और दुनिया भर के अगर देशों को आप एनालिसिस करेंगे जिस हिसाब से वहाँ एडमिनिस्ट्रेशन किया जा रहा है वैक्सीनेशन को लेकर, वहाँ पर भी कोई ऑप्शन नहीं है। फॉर एग्जांपल अमेरिका का इन्होंने एग्जांपल दिया कि अमेरिका के अंदर वैक्सीन जो है वो फाइजर और मॉडर्ना दोनों को परमिशन दी गई है, लेकिन हेल्थ केयर वर्कर्स नर्सिंग को भी इस तरह की वहाँ पर ऑप्शन नहीं है कि इन आप में दोनों में से कौन सी वैक्सीन लेनी है। इसी तरीके यूके के अंदर वहाँ पर चाहे वो फाइजर हो, मॉडर्ना हो, एस्ट्राजेनेका, तीन वैक्सीन को जो अप्रूवल दी गई है, वहाँ पर भी ऑप्शन नहीं है कि आपको कौन सी वैक्सीन जो है लेनी है। ये डिपेंड करेगा टाइम, सिचुएशन एंड अवेलेबिलिटी, इन सब चीज़ों को लेकर। तो इसी तरह की चीज़ें कि भारत के अंदर भी यूएस, यूके और इंडिया, इन भारत में भी ऑप्शंस नहीं दिया गया है कि आपको कौन सी वैक्सीन जो है लेनी है। हालांकि दो तीन चीज़ें बताई कि डिफरेंस क्या है कि फाइजर, मॉडर्ना, एस्ट्राजेनेका और कोवैक्सीन, इन सब में डिफरेंस अलग-अलग लेवल पर है। जैसे फाइजर जो है 95% एफिकेसी है, उसका डेटा बताया गया कि 95% तक इफेक्टिव हो सकती है। एस्ट्राजेनेका की या जो कोविशील्ड हम जिसको वैक्सीन यूज़ कर रहे हैं, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जिसमें एस्ट्राजेनेका या ऑक्सफोर्ड की जो ऑक्सफोर्ड कंपनी है उनके साथ टाई अप है, तो इन सब में डिफरेंस ये है कि इनका डेटा एटलीस्ट डेटा दिया गया है कि ये इतने परसेंट इफेक्टिव है, उससे ट्रस्ट जो है वो और ज़्यादा होता है। तो ये एक बड़ा वजह कि कोवैक्सीन को लेकर लगातार डिबेट हो रहा है, लगातार साइंटिस्ट इस पर चर्चा कर रहे हैं कि क्या कोवैक्सीन को अप्रूवल दिया जाना सही था, जब फेज़ थ्री के ट्रायल के डेटा इसमें नहीं है। तो कोवैक्सीन को लेकर लगातार डिस्कशन हो रहा है और भारत बायोटेक अपनी तरफ से जो है क्लैरिटी इसमें दिया है उन्होंने अपने आप को लेकर, और ये भी उन्होंने कहीं एक एफिडेविट वो साइन भी करवा रहे कि अगर कोई भी इम्पैक्ट होता है तो कंपनी भारत बायोटेक इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगी। इनके अलावा फेज़ वन एंड फेज़ टू के ट्रायल जो वो एफिशिएंट थे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट होता है फेज़ थ्री के ट्रायल, क्योंकि इसमें किसी वैक्सीन की एफिकेसी को एनालिसिस किया जाता है कि ये वैक्सीन कितना ज़्यादा असर करेगी इफेक्टिव। तो ये कुछ चीज़ें हैं और कहीं ना कहीं प्रिकॉशन का एक मैटर हो सकता है क्लिनिकल ट्रायल, क्लिनिकल ट्रायल मोड को लेकर, और कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन ऑफ एथिक्स भी है कि क्या जिस व्यक्ति को वैक्सीनेट करना है या वैक्सीनेशन करवानी है उस व्यक्ति को उसकी परमिशन नहीं है, उसको मतलब ऑप्शंस नहीं होगा कि आपको ये वैक्सीन चाहिए कि ये वैक्सीन चाहिए, दोनों में से आपको कोई ऑप्शन नहीं होगा। कोविशील्ड और कोवैक्सीन दोनों में से जो भी अवेलेबल होगी उसी के बेसिस पर होगा। तो यहाँ पर भारत बायोटेक की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि क्लेरिफिकेशन होना चाहिए कोवैक्सीन को लेकर, फेज़ थ्री के ट्रायल के डेटा जल्द से जल्द पब्लिश करना चाहिए उसकी एफिकेसी को लेकर, ताकि लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस बढ़े और ये एथिकली भी एक सही स्टेप हो सकता है, सही डिसीजन हो सकता है कि कोवैक्सीन अपने डेटा को जल्द से जल्द जो पब्लिश करे। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी The Hindu में, और अब हम पढ़ेंगे क्वेश्चन को, ठीक है। क्वेश्चन में हमारे लगभग 60 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके थे, तो 61 नंबर क्वेश्चन है जो हमें आज करना सबसे पहले। तो यहाँ पर आप देखेंगे, recently India's first national investment and manufacturing zone was propose to be set up in उस टाइम 2015-16 में ये न्यूज़ में रहा था, तो ये करंट का क्वेश्चन था। आंध्र प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, तो इस तरह के जो क्वेश्चन है वो न्यूज़ में रहते हैं, तो इनको ध्यान रखना कि हाल ही में भारत में प्रथम राष्ट्रीय निवेश और विनिर्माण क्षेत्र का गठन कहाँ किया जाने के लिए, आ, के लिए प्रस्ताव दिया गया था? आंध्र प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र या उत्तर प्रदेश। तो इसका जो सही उत्तर था, सही आंसर था उस टाइम भी और अब भी, वो है आंध्र प्रदेश ही है, क्योंकि यहाँ पर एस्टेब्लिशमेंट किया जाएगा। इसी तरीके से एक रेलवे जोन बनाया गया था इसी रीजन के अंदर, साउथ इंडिया के अंदर ही। वो अगर किसी को पता हो कि कौन सा नया रेलवे जोन है, उस रेलवे जोन का और उसका हेड क्वार्टर कहाँ है, वो आपको नीचे कमेंट करना। इंटरेस्टेड हो तो करिए कमेंट, नहीं इंटरेस्ट हो तो सिर्फ पढ़ लीजिएगा, उसको ध्यान रखिएगा, कमेंट करना ज़रूरी भी नहीं है, ठीक है। इसके बाद 62 नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर बताया गया कि district mineral foundation in India, उसका क्या पर्पज है, क्या पर्पजेज है या उसके क्या उद्देश्य हो सकते हैं। तीन स्टेटमेंट देगी, promoting mineral exploration activities in mineral rich district, second बोला गया है protecting the interest of the person affected by mining operation, option three दिया, सॉरी स्टेटमेंट नंबर थ्री है authorising states government to issue licence for mineral exploration, ठीक है। हिंदी में देख लीजिए, हिंदी में एक इश्यू रहता है। भारत में जिला खनिज प्रतिष्ठान का क्या उद्देश्य है? खनिज संपन्न जिलों में खनिज खोज संबंधी क्रियाकलापों को प्रोत्साहित करना, खनिज कार्य से प्रभावित लोगों के हितों की रक्षा करना, राज्य सरकारों की खनिज खोज के लिए लाइसेंस निर्गत करने के लिए अधिकृत करना, ठीक है। तो अब हम जाएंगे ऑप्शन एलिमिनेशन में। सबसे पहले यहाँ पर दिया गया है डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन, इसका पर्पज क्या है? तो थर्ड जो ऑप्शन है कि authorize, authorising state government to issue licence for mineral exploration, ये गलत है, ठीक है। तो मोस्टली जो मिनरल्स है उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का स्टेक ज़्यादा होता है, ठीक है। तो पहला तो ये गलत हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, और ऑप्शन नंबर ए की जो मिनरल्स एक्सप्लोरेशन एक्टिविटीज़ है खासकर मिनरल रिच डिस्ट्रिक्ट में, उनको प्रमोट करना है, तो ये दोनों के दोनों गलत है, यानी वन एंड थ्री गलत है, तो ऑप्शन बचेगा केवल दो। ये प्रोटेक्ट करता है interest of the person affected by mining operation, यानी माइनिंग ऑपरेशन में जिन जो लोग इफेक्ट होते हैं उनको कहीं ना कहीं प्रोटेक्शन देता है, कहीं ना कहीं सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आप देखेंगे 63 नंबर क्वेश्चन है ये, और ये यहाँ पर बताया गया स्वयं करके एक इनिशिएटिव है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, इसका क्या लक्ष्य है, इसका एम्स क्या है? Promoting the self help groups in rural area, providing financial and technical assistance to young startup entrepreneur, promoting the education and health of adolescent girls और providing affordable and quality education to the citizen for free. यहाँ पर आप देखेंगे भारत सरकार की एक पहल है स्वयं का लक्ष्य क्या है? ग्रामीण क्षेत्रों में स्वयं सहायता समूह को प्रोत्साहित करना, युवा नव प्रयासी या स्टार्टअप उद्यमियों को वित्तीय एवं तकनीकी सहयोग उपलब्ध कराना, किशोरियों की शिक्षा एवं उनके स्वास्थ्य का संवर्धन करना, नागरिकों को वहन करने योग्य गुणवत्ता वाली शिक्षा निःशुल्क उपलब्ध करवाना। इस प्लेटफॉर्म को ये इसका आंसर बताने से पहले मैं आपको स्वयं के बारे में थोड़ा बता दूं। यहाँ पर आप देखेंगे ये स्वयं प्लेटफॉर्म के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया है। एक सेकेंड, तो यहाँ पर बताया गया कि Swayam is a programme initiated by government of India, ये भारत सरकार द्वारा इनिशिएट किया गया है और डिज़ाइन किया गया है to achieve the three cardinal principle, यानी तीन इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ एजुकेशन। पहली बात तो एजुकेशन से रिलेटेड है, इतना श्योर है। इसमें एक्सेस, इक्विटी एंड क्वालिटी को लेकर बात की गई है। The objective of this effort is to take the best teaching learning resource, यानी बेस्ट टीचिंग लर्निंग रिसोर्सेज को अवेलेबल करवाना है, इंक्लूडिंग द मोस्ट डिसएडवांटेज, यानी ऐसे लोगों को अवेलेबल करवाना खासकर वो प्रायोरिटी में होगा जो पहले से कोई एक्सेस नहीं कर पा रहे एजुकेशन को लेकर। तो स्वयं जो एक डिजिटल डिवाइड के गैप को ब्रिज करेगा। ये डिजिटल प्लेटफॉर्म है, यानी डिजिटल लेवल पर जो है स्वयं प्लेटफॉर्म के थ्रू एजुकेशन प्रोवाइड करना या ऑनलाइन रिसोर्सेज प्रोवाइड करवाना। तो ये एजुकेशन से है, डिजिटल है और इसका टारगेट क्या है, एक्सेस, इक्विटी एंड क्वालिटी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसमें केवल एक ही ये एजुकेशन को लेकर जो है ये यहाँ पर दिया गया है, नागरिकों को वहन करने योग्य गुणवत्ता वाली शिक्षा जो अवेलेबल करवानी है। यहाँ पर देखेंगे affordable and quality education of the citizen, ठीक है, यहाँ पर भी लिखा गया है इक्विटी और उस चीज़ को लेकर ये किया गया है, उसी चीज़ को लेकर इसका टारगेट है, ठीक है। तो इसमें ट्वेंटी सिक्सटी थ्री नंबर का हो जाएगा ये वाला, providing affordable and quality of education to the citizen for free. 64 number question, Montagu Chelmsford proposal जो है किससे रिलेटेड है? सोशल रिफॉर्म है, एजुकेशन रिफॉर्म है, रिफॉर्म इन पॉलिसी एडमिनिस्ट्रेशन है, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म है। तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड, और कई सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। और जैसे 1773 से लेकर जितने भी एक्ट है ब्रिटिश इंडिया के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजर चला, 1773 है, पिट्स इंडिया एक्ट है, 1813, 1833, 1858 और 1909, 1919, उसके बाद Simon commission report, Nehru report, कई सारी रिपोर्ट आई। इसके बाद 1935 में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है, इन सारे एक्ट्स में कई सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड जो है ये कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स से रिलेटेड है। जब आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ेंगे उससे पहले हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो आता है वहाँ पर इसके बारे में डिटेल से बताया जाएगा। तो ये बेसिक चीज़ें हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो जितने भी मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड हो या जितने भी एक्ट्स हो उनमें एक दो सवाल हर साल UPSC पूछ लेता है, तो चांसेस रहते हैं कि इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएँ। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 65 है, अजंता एंड महाबलीपुरम की दो हिस्टोरिकल प्लेस है, उनमें कॉमन पूछा गया, कॉमन क्या है? पहला, ये सेम पीरियड के अंदर बनाए गए नहीं, ये पहली स्टेटमेंट गलत है कि सेम पीरियड के अंदर नहीं बनाए गए, ठीक है। तो ऑप्शन ए और ऑप्शन सी ऑटोमेटिकली कट हो जाएंगे। सेकंड ऑप्शन बोल रहा है both belong to the same religious डिनोमिनेशन, यानी दोनों एक तरह के रिलीजियस रिलीजन से जो ये सिमिलर से लगते हैं या एक तरीके से रिलीजन से बिलोंग करते हैं, तो ये भी गलत है। और थर्ड है बोथ है रॉक कट मोनूमेंट, ये दोनों रॉक कट मोनूमेंट है, तो ये स्टेटमेंट सही है, दोनों रॉक कट मोनूमेंट है, लेकिन ये किसी सेम रिलीजन से जो है मैच नहीं करते और सेम पीरियड में नहीं, नहीं बनाए गए। तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो होगा बी ओनली, यानी सॉरी बी थ्री ओनली, ये वाला स्टेटमेंट सही है। तो आज के द हिंदू newspaper में इतना ही, उम्मीद करेंगे आपको पसंद आएगा। इसकी पीडीएफ पहले ही अवेलेबल करवा दी गई है और 2016 का ये पेपर हम कर रहे हैं UPSC का, ठीक है। तो आज के द हिंदू newspaper में इतना ही, और जो क्वेश्चन पूछे गए हैं प्लीज़ मैक्सिमम कमेंट करिए, आपके आंसर से आपके अंदर भी कॉन्फिडेंस आएगा, मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा कि हमें और ज़्यादा मेहनत कर रही है। और अगर वीडियो अच्छा लगता तो लाइक कर दिया करो, उसमें कोई पैसा आपका लगेगा नहीं और ना ही कोई पैसा मुझे भी मिलेगा पर्सनली। थैंक यू ऑल, जय हिंद।